हेलो नमस्कार, कैसे हैं आप सब? होप you आप सब ठीक होंगे। दोस्तों आज मैं बनाने जा रही हूँ mitti ke khilone, जिस खिलौने हम बचपन में बहुत बनाते थे और इस तरह के खिलौने में आप खाना भी बना सकते हो। तो आज मैं देसी जो खिलौने होते हैं, जो चूल्हे पर काम आते हैं, वो खिलौने बनाकर दिखाऊंगी मिट्टी के। अक्सर हम पहले बचपन में बहुत सारे खिलौने बनाते थे। आप भी बताना कि आप विलेज से बिलोंग करते हैं तो आप भी ज़रूर मिट्टी के खिलौने बनाए होंगे अपने बचपन में। तो सबसे पहले मैंने रात भर इस मिट्टी को भिगो कर रख दिया था और ये मिट्टी बहुत ही अच्छी क्वालिटी की होती है, अक्सर गांव में ही मिलती है। तो मैं अपने मायके में आई हुई हूँ और मम्मी चूल्हा डालने के लिए इस मिट्टी को लेकर आई थी। तो मैं बोली मैं भी खिलौने बनाऊंगी, क्योंकि काफ़ी दिन हो गए थे इस तरह के काम किए हुए। तो मैंने यहाँ पर मिट्टी को रात भर भिगो कर रख दिया था। अब मिट्टी को अच्छे से मथ लेंगे। इसको जितना अच्छा मथेंगे उतनी अच्छी ये सॉफ्ट बनेगी। जैसे क्ले होता है जो हम रेडीमेड मंगवाते हैं, वैसे बिगाड़ते हैं, उसी की तरह से हमें एक फॉर्म में आ जाएगी। उसके बाद हम इसके खिलौने बनाएंगे। तो मैं यही काम कर रही हूँ, इसको अच्छे से मथ रही हूँ और मैंने कट्टे पर रख लिए है। इससे अच्छे से मेरे से हो नहीं रहा और धीरे धीरे आपको लास्ट में देखना, तो वीडियो को लास्ट तक बने रहना। आपको दिखाऊंगी कि किस तरह से मैंने चूल्हे, चाकी और भी बहुत सारा सामान बनाया, कैसे बनाया वो आप वीडियो में देखेंगे। तो इस तरह से हम मिट्टी को अच्छे से मथ लेंगे, धीरे आराम से। दोस्तों ये मिट्टी गांव में जोड़ होते हैं वहाँ से मिल जाती है, खेतों में भी मिलती है काली मिट्टी, कई खेतों में काली मिट्टी मिल जाती है, लेकिन वो इतनी अच्छी क्वालिटी की नहीं होती। सबसे अच्छी मिट्टी जो काली होती है, काली मिट्टी से ही बनाते हैं ये खिलौने, क्योंकि चिकनी होती है, चिकनी काली मिट्टी बोली जाती है इसको। जोड़ होता है ना, गाँव में जोड़ होते हैं, उनमें ये मिट्टी सबसे अच्छी क्वालिटी की मिलती है। तो आप देख सकते हैं मैं बनाने की कोशिश कर रही हूँ लेकिन नहीं बन पा रही थी। मिट्टी को और मथना पड़ेगा और उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा मिलाएंगे भूसा, जो पशुओं का भूसा होता है ना, वो मिलाएंगे। उसके बाद ये एक अच्छी फॉर्म में आ जाएगा और उसके बाद ही हम बनाना स्टार्ट करेंगे। वीडियो थोड़ी सी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर देना और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। इसी तरह की देसी वीडियो देखना चाहते हैं तो बेल के आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि और वीडियो डाले उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो दोस्तों अभी मेरा बेटा आ गया है, यहीं पर घूम रहा था। वो कह रहा था मम्मी मैं भी ट्राई करूँगा, क्योंकि बच्चों को कुछ नई चीज़ दिखाई दी जाती है तो उसके लिए वो काफ़ी उत्साहित होते हैं। तो वो भी आ गया है। मैं कह रही हूँ चलो ठीक है, तू बना सकता है, कुछ बना ले। और मैंने, आप देख सकते हैं बिल्कुल एक क्ले फॉर्म में आ गई है मिट्टी और अब हम खिलौने बनाने स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले मैं कुछ बना रही हूँ, आप देख सकते हैं, और वीडियो को एंजॉय करना। क्या क्या बनाऊँगी वो आपको दिखाऊंगी, सारी चीज़ें जो बनाऊंगी वो आपको वीडियो में देखने को मिलेगा। तो सभी चीज़ों को इस तरह से अच्छे से फॉर्म कर लेंगे।
मैं एक परात में बना रही हूँ ताकि बाद में उठाने में इजी हो जाए। एक दो से तीन दिन तक सुखाने के लिए रख देते हैं। उसके बाद आप इस पर कलर वगैरह भी कर सकते हैं। आपने मिट्टी के बर्तन, मिट्टी के जो खिलौने होते हैं या मिट्टी के बच्चों की मूर्ति वगैरह आती है, वो सब कुछ मिट्टी से ही बने होते हैं, लेकिन उन पर अलग से कारीगरी की जाती है, रंग पेंट किया जाता है। अक्सर वो इसी मिट्टी से बनाए हुए होते हैं, तो हम आसानी से बना सकते हैं। अब आपको क्या करना है, जो भी कुछ बनाना चाहते हैं, जैसे प्लेट, ग्लास, लोढ़ा, सिलावटा, चकली, मुखल उखल, कुछ भी, जैसे कुछ भी बनाना चाहते हैं आप, जो चूल्हे पर यूज होते हैं, कढ़ाई, बेलन, चिमटा वगैरह, तो मैं सब कुछ बनाऊंगी यहाँ पर जो देसी चूल्हे पर यूज होते हैं। और मैंने मिट्टी काफ़ी ज़्यादा बना ली थी, इतनी नहीं लगेगी, थोड़ी लगेगी इसमें, और मैं बनाकर दिखा रही हूँ आपको। तो मैं यहाँ पर बना रही हूँ, अब बेलन बना रही हूँ मैं अब। तो वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को अभी से लाइक कर देना दोस्तों, आपके सपोर्ट की मैं काफ़ी ज़रूरत है, और आप सब्सक्राइब भी कर लेना हमारे चैनल को। तो इससे हम थोड़ा थोड़ा पानी लगाते हुए, जितना पानी लगाते जाएंगे तो उतना अच्छे, मतलब एक उभर कर खिलौना बनता है। मैं एक अपनी अब ससुराल में जाऊंगी तो इस मिट्टी को लेकर जाऊंगी और फिर वहाँ पर भी बनाकर दिखाऊंगी आपको ये कैसे छत के ऊपर, खुली छत के ऊपर बनाऊंगी। यहाँ पर मैं बैठ कर बना रही थी तो मुझे इतना ईजी नहीं हो रहा था, मिट्टी में बैठी थी, खुली छत के ऊपर बैठ कर बनाऊंगी ताकि ताकि वो ईजिली से आपको दिखा सकूँ, बिल्कुल शेप वगैरह इनके अच्छे से, क्योंकि परात में आपको इतनी ईजी से दिख नहीं रहेगा। और ये बना लिया है मैंने बेलन, और मैंने यहाँ पर एक नाइफ़ की सहायता से इसे शार्प करते जाएंगे, जिस किनारे वगैरह होते हैं उसको हम शार्प कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं फटाफट से बनाना, स्टार्टिंग में थोड़ा टाइम लग रहा था मुझे, तो यहाँ वीडियो की थोड़ी क्लियरिटी नहीं आ रही थी, बाद में पता चला, पर मुझे वीडियो डिलीट नहीं करनी थी, वीडियो आपके साथ शेयर करनी थी, तो मैंने दिखा दी है। बाद में एक क्लियर वीडियो भी ज़रूर बनाकर दिखाऊंगी। तो आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर बना रही हूँ चूल्हा, जो कि मेन होता है चूल्हा, तवा, आप देख सकते हैं। और चूल्हे के साथ मैं यहाँ पर बना रही हूँ जो चटनी बनाने के लिए होते हैं वो वाली चीज़ें। तो दोस्तों सारे जो खिलौने बनकर रेडी हुए थे वो मैंने, आप देख सकते हैं ये हैं, और ये अभी सूख चुके हैं, दो दिन के बाद दिखा रही हूँ। अब इन खिलौनों पर आप रंग पेंट वगैरह भी कर सकते हैं। कैसा लगा मेरा वीडियो ज़रूर बताना, अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर देना। और ये इतने ज़्यादा शार्प नहीं बने थे, मैं दूसरी वीडियो ज़रूर बनाऊँगी बहुत ही अच्छी क्लियरिटी के साथ। मैंने फर्स्ट टाइम ट्राई किया था काफ़ी दिनों में, क्योंकि बचपन में ही बनाते थे, उससे बाद हमने कभी भी ट्राई नहीं किया था। तो thank सो आज के इस वीडियो में इतना ही था, मिलते एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you for watching our video.